अब इस लेक्चर में हम देखेंगे कि Machine Learning की टाइप्स कितनी है और Machine Learning किस किस किस्म की दुनिया में पाई जाती है। और ज़ाहिर बात है जब हम Machine Learning की टाइप्स देखेंगे तो उनको हम वन बाय वन आगे कंटिन्यू भी करेंगे। सो, हमारे पास Machine Learning की जो चार मेजर टाइप होती हैं, ठीक है, टाइप्स ऑफ Machine Learning में पहली है सुपरवाइज्ड Machine Learning, ठीक है, बड़ी इजीली मैं आपको समझाऊंगा, don't worry about that. Supervised, दूसरी है अनसुपरवाइज्ड, या इसको हम क्लस्टरिंग भी बोलते हैं, ठीक है, सुपरवाइज्ड एंड अनसुपरवाइज्ड। तीसरी हमारे पास है semi supervised, which is a hybrid technique of one and two, ठीक है, and the fourth one is called reinforcement learning. ये चार मेजर टाइप हैं। अब मैं आपको गिनवाता हूं, पहली सुपरवाइज्ड, दूसरी अनसुपरवाइज्ड, सुपरवाइज्ड अनसुपरवाइज्ड, इन दोनों का मिलाप सेमी सुपरवाइज्ड, और चौथी रीइंफोर्समेंट लर्निंग। चार टाइप्स हैं, supervised, unsupervised, semi supervised and reinforcement learning. Hopefully आपको याद होगी। अब इन चार टाइप्स में किस तरीके से काम करते हैं, इनको बारी-बारी हम देखते हैं। सुपरवाइज्ड लर्निंग एक ऐसी लर्निंग होती है कि जिसमें एक सुपरवाइजर होता है। अब सुपरवाइजर कौन होता है, कैसा होता है, क्या करता है, ये हम देखते हैं। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे हमारे पास सुपरवाइज्ड लर्निंग के अंदर एक हमारे पास सुपरविजन होती है, सेकंड एक टीचर होता है जो टीच करता है, और प्रेडिक्शन आती है, फिर आउटकम आती है। यानी कि इसका मुराद यह है कि जो आप इनपुट डेटा देंगे ना मशीन को, इनपुट डेटा, उस इनपुट डेटा की बेस पे मशीन को आप पहले से बताएंगे भी कि किस चीज़ का क्या जवाब है, ठीक है। यानी कि आप उसको बताएंगे कि two plus two is equal to four है, ठीक है, फिर आपने पूछना टू प्लस थ्री क्या होगा। सो पहले आप उसको बताएंगे इनपुट डेटा दे के उसके लेबल्स, और फिर आप उससे प्रेडिक्ट करवाएंगे और फिर उसको देखेंगे कि क्या उसने प्रेडिक्शन ठीक की है, एंड then अपनी रिपोर्ट लिखेंगे। सुपरवाइज लर्निंग के अंदर आपके पास इनपुट डेटा यानी कि लेबल्ड डेटा होगा। मिसाल के तौर पे अगर मैं मशीन को आम, केला, सेब इनकी तस्वीरें देता हूँ, साथ में मैं ये भी बताऊंगा कि ये वाला जो है आम है, ये केला है, ये सेब है, ठीक है। तो तीन किस्म के फ्रूट्स जो हैं, अगर मैं मशीन को ये साथ में इंफॉर्मेशन देता हूँ कि ये आम है, ये केला है, ये सेब है, तो जैसे वो मशीन सीखती जाती है, इस चीज़ को बोलते हैं सुपरवाइज लर्निंग। इसकी मिसाल मैं और देता हूँ। बचपन में आप बच्चों को क्या बोलते हैं, बेटा बोलो बाबा, वो पहले नहीं बोलता। फिर आप कहते हैं बोलो बाबा, वो फिर नहीं बोलता। फिर आप कहते हैं बोलो बाबा, तो वो आहिस्ता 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 बच्चे बोलना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। बाबा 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 ऐसे करते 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 ऐसा वक्त भी आता है वो कहते हैं बाबा पैसे देना, ठीक है। सो you know कि वहाँ से स्टार्ट हो के आपने सिखाना स्टार्ट किया और एट the and आपके बच्चे जो हैं वो बोलना स्टार्ट हो गए, आपके कज़न्स बोलना स्टार्ट हो गए, आपके भतीजे भतीजियाँ बोलना स्टार्ट हो गए, या आपके छोटे बहन भाई। अब आप बात सुनिएगा, जितना ज़्यादा आप बच्चे को ट्रेन करते हैं वो उतना ज़्यादा अच्छा बोलते हैं, जितना कम ट्रेन करते हैं वो उतना कम अच्छा बोलते हैं। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा, जितना ज़्यादा डेटा होगा उतनी ज़्यादा मशीन अच्छे से लर्न करेगी। ठीक है, अब आप खुद सोचें, अगर आप बच्चों को बोलना ही ना सिखाएं तो बच्चे कहाँ से बोलना सीखेंगे? वो आपको देख के बोलना सीखेंगे। It will take a lot of time, confusion में रहेंगे, अंडर कॉन्फिडेंट होंगे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको डेटा ज़्यादा प्रोवाइड करना है। अगर उस बच्चे को मशीन समझा जाए, for just for the example sake, बच्चा मशीन नहीं होता, I am just saying कि अगर उसी एनोलॉजी को मशीन पे लगाएं, जितना आप मशीन को बार बार सिखाएंगे और ज़्यादा डेटा से सिखाएंगे, मशीन उतनी अच्छी एक्यूरेटली परफॉर्म करेगी। और यही चीज़ है कि Machine Learning के अंदर जब आप लेबल डेटा यानी कि डेटा के साथ उनके लेबल्स भी देते हैं तो मशीन सुपरवाइज्ड लर्निंग की टाइप्स के एल्गोरिथम यूज़ करती है। अब वो कौन-कौन से एल्गोरिथम हैं, वी विल सी। तो यहाँ पे इनपुट डेटा होगा, ट्रेन करेंगे हम मॉडल को, प्रेडिक्शन देंगे एंड देन आउटपुट हमारे पास आएगी। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर होगी? ओके, अब आप देखें कि हमारे पास यहाँ पे सुपरवाइज्ड लर्निंग के कुछ टाइप्स होती हैं। एक होती है क्लासिफिकेशन, एक होती है रिग्रेशन। ठीक है, क्लासिफिकेशन क्या होगी? जब आपने कोई एक अननोन क्वांटिटी को फाइंड आउट करना है और वो क्वांटिटी एक कैटेगोरिकल वेरिएबल है, दैट इज कॉल्ड क्लासिफिकेशन। एक मैं फिर दोबारा बता देता हूं कि जब आप किसी वेरिएबल को, अननोन वेरिएबल को प्रिडिक्ट करने जा रहे हैं, यानी कि जो चीज़ आप फाइंड आउट कर रहे हैं मशीन से पूछने के लिए, वो, वो एक कैटेगोरिकल वेरिएबल है, तो इसको बोलेंगे classification. Regression on the other side एक ऐसी चीज़ जिसको आप प्रिडिक्ट करने जा रहे हैं और वो न्यूमेरिक है, इसको बोलते हैं हम रिग्रेशन। तो रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन ये दो टाइप्स हैं जो ज़्यादातर आप यूज़ करेंगे किसी भी Machine Learning के अंदर। तो हमारे पास क्लासिफिकेशन एक सेपरेट क्लास होगी, एक सेपरेट टाइप होगी, रिग्रेशन एक सेपरेट टाइप होगी Machine Learning की। क्लासिफिकेशन में सिर्फ कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को हम प्रिडिक्ट करते हैं, रिग्रेशन में हम न्यूमेरिक को करते हैं। कैटेगोरिकल, न्यूमेरिक। क्लासिफिकेशन में कैटेगोरिकल, सी से क्लासिफिकेशन है, सी से कैटेगोरिकल है, ठीक है, कैटेगोरिकल वेरिएबल को। और यहाँ पे रिग्रेशन नंबर आर आता है उसके अंदर, तो इस वजह से रिग्रेशन इसमें आ गया। यहाँ तक आपको क्लियर होना चाहिए। अब क्लासिफिकेशन और रिग्रेशन दो टाइप हैं, एक में हम क्या करते हैं कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को, दूसरे में न्यूमेरिक डेटा को हम प्रिडिक्ट करते हैं। अब सुपरवाइज Machine Learning एल्गोरिथम की टाइप्स काफ़ी हैं, logistic regression, there are many other types, K nearest neighbour, support vector machine, kernel S V M, naive Bayes, decision tree algorithm, random forest. ये वो वाले टाइप्स हैं जो एल्गोरिथम्स लोगों ने बनाए हुए हैं। मिसाल के तौर पे लोगों ने इक्वेशंस डिराइव की हैं कि डेटा दें, जिस तरीके से मशीन ने सीखना है ना, वो सीखने का तरीका हम बताएंगे। यानी कि linear regression, machine linear regression के असूलों पे अमल करती हुई सीखेगी।
अगर लॉजिस्टिक रिग्रेशन है तो मशीन लॉजिस्टिक रिग्रेशन एक एल्गोरिथम जो किसी ने बनाया है उसके असूलों पे अमल करती हुई मशीन सीखेगी। अगर कर्नल एस वी एम है या फॉर एग्जांपल जैसे हम सपोर्ट वेक्टर मशीन बोलते हैं या के नियरेस्ट नेबर है, अगर ये एल्गोरिथम आएगा तो ये किसी ने बनाया हुआ है, जैसे स्टैटिस्टिकल एनालिसिस बनाए हुए थे इसी तरह ये एल्गोरिथम है, ये बनाए हुए हैं। मशीन जब सीखेगी तो इन पॉइंट्स को मद्देनज़र रख के सीखेगी, ठीक है। तो ये जो एल्गोरिथम्स होते हैं ये लोगों ने इक्वेशंस ड्राइव की हुई हैं पहले से, जिन्हें हम मॉडल्स भी बोलते हैं, एल्गोरिथम्स भी बोलते हैं। इन एल्गोरिथम्स की बेस पे जब मशीनें सीखती हैं उस चीज़ को हम यूज़ करके Machine Learning के एल्गोरिथम्स को जनरेट करते हैं। अब जब भी कभी आप Machine Learning करते हैं तो आप इन एल्गोरिथम्स में से कोई ना कोई एल्गोरिथम चूज़ करते हैं और choosing a best algorithm machine learning के अंदर आप सीखते हैं कि कौन-कौन से पैरामीटर हैं जिनकी बेस में हम Machine Learning एल्गोरिथम को चूज़ करते हैं। बट फॉर नाउ ये होगी सुपरवाइज्ड Machine Learning, ठीक है। फिर आते हैं जी हम अनसुपरवाइज्ड Machine Learning पे। अनसुपरवाइज में क्या होगा, आपका जो इनपुट डेटा होगा वो लेबल नहीं होगा। मिसाल के तौर पे आप मशीन को ये नहीं बताएंगे कि ये केला है, ये सेब है, ये माल्टा है। आप सारा फ्रूट एक बास्केट में रख के या, अ, जो आपके पास टोकरी है फ्रूट की वो उसे पकड़ा देंगे और मशीन को कहेंगे करो भाई क्या करती हो इस पर, सीखो इससे डेटा से। तो मशीन क्या करेगी, आपको भी पता है कि जो एक जैसी फ्रूट दिखते हैं उनको साइड पे कर देगी, यानी केले केले सारे साइड पे, आम आम सारे साइड पे, सेब सेब सारे साइड पे, अंगूर अंगूर सारे साइड पे। इसी को बोलते हैं क्लस्टरिंग। यानी कि आपने नहीं बताया मशीन को ये आम है, ये केला है, ये सेब है, ये माल्टा है। मशीन ने खुद से सीखा और डेटा की बेस पे उसने सेपरेट कर दिया सभी को, ठीक है। अब आपको भी पता है कि जो सेब की शेप है वो केले की नहीं हो सकती और जो माल्टे की शेप है वो सेब की नहीं हो सकती, और उनकी जो बनावट है वो भी डिफरेंट है। So based on those things, जब एक, आप एक मशीन को सारे का सारा डेटा उठा के देते थे लेकिन लेबल्स नहीं देते डेटा के, तो जब मशीन उस डेटा पे सीखती है उस चीज़ को बोलते हैं हम अनसुपरवाइज्ड लर्निंग। मशीन सीखती है और सीखने के बाद मशीन उस पर क्लस्टर्स बना लेती है, ये वाले क्लस्टर्स। और जब ये क्लस्टर्स बनते हैं देन मशीन कैन प्रेडिक्ट कोई भी नई चीज़। जब आप, आप, आप क्लस्टरिंग बनाने के बाद मशीन से पूछेंगे ना कि ये सेब दिखा के पूछेंगे ये क्या है, मशीन ये नहीं कहेगी ये सेब है, मशीन कहेगी ये वही चीज़ है जो मेरे पास इस क्लस्टर में पड़ी है। मशीन को नाम नहीं पता होते, ठीक है। सो इसकी बेस पे मशीन कम से कम आपको बताएगी कि ये वही चीज़ है जो वहाँ पे एक ग्रुप में पड़ी है, इसका नाम आप वन रख दें, टू रख दें, थ्री रख दें, इट्स अप टू यू। और क्लस्टरिंग ऐसे चलती है। इसी तरीके से ऑनलाइन जब आप डिफरेंट किस्म की गूगल सर्च कर रहे होते हैं तो आप शाहरुख खान का नाम लिखते हैं तो गूगल के एल्गोरिथम में पहले से पता हुआ है कि शो बिज़ की दुनिया में किसी को सर्च करना है। आजकल अगर आप एनिमल लिखेंगे तो जानवर नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि दुनिया के अंदर जो उर्दू हिंदी स्पीकर लोग हैं वो एनिमल मूवीज़ की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, जो एनिमल मूवी आई है। सो आप लिख के देख लें गूगल पे, आप एनिमल लिखेंगे आपको जानवर कम दिखेंगे, आपको मूवी के ज़्यादा जो एल्गोरिथम है वो आएगा। क्यों? क्योंकि आजकल ये चीज़ ट्रेंड कर रही है गूगल में। So it depends on the cluster के कहाँ पे आपकी सर्च ने जाना है, ठीक है। सो ये जो चीज़ें हैं ये आपके माइंडसेट में इस तरीके से बैठनी चाहिए कि जब लेबल डेटा नहीं है Then if we do some kind of clustering और सुपरवाइज अनसुपरवाइज एल्गोरिथम जब हम यूज़ करते हैं तो इसको बोलते हैं अनसुपरवाइज लर्निंग। सो इसका मतलब ये हुआ कि पिछली टाइप में सुपरवाइज्ड में कोई हमारे पास सुपरवाइजर था, अनसुपरवाइज में कोई सुपरवाइजर हमारे पास नहीं है। और वो जो सुपरवाइजर जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो सुपरवाइजर असल में डेटा के लेबल्स को बोला जाता है, ठीक है। सुपरवाइजर वो सुपरवाइजर नहीं है कि मेरे पीएचडी सुपरवाइजर है, मेरे मास्टर्स के सुपरवाइजर, ये वो वाले सुपरवाइजर नहीं है, ये हैं आपके लेबल डेटा को आप सुपरवाइजर बोलते हैं, ठीक है। सो इस वजह से लेबल डेटा अगर आपके पास है तो सुपरवाइज लर्निंग, अगर लेबल डेटा नहीं है, डेटा अनलेबल्ड है, तो आप इसको अनसुपरवाइज लर्निंग कहते हैं। दो टाइप्स होगी जी हमारे पास। तीसरी हमारे पास टाइप जो है उस पे जाने से पहले अनसुपरवाइज लर्निंग के कुछ एल्गोरिथम देख लेते हैं। इसमें क्लस्टरिंग के एल्गोरिथम होते हैं, K means clustering, hierarchical, hierarchical clustering, probabilistic clustering and there are many other clustering type. अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपने चैट के अंदर, इस चैट के अंदर नहीं, डिस्कॉर्ड के चैनल पे जो चैट है वहाँ पे आपने प्रोबेबिलिस्टिक क्लस्टरिंग का कीवर्ड सेंड करना है। This is just to see कि आप साथ-साथ काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी होगी तो ये कीवर्ड आप नहीं सेंड कर रहे होंगे, ठीक है। So probabilistic clustering, time of the video आपने चेक कर लेना और इस टाइम स्टैम्प के साथ आपने वहाँ पे प्रोबेबिलिस्टिक क्लस्टरिंग लिख के सेंड करना है, राइट। तो इस तरह के काम हम आज से आइंदा करें, करने वाले भी हैं ताकि बाकी लोगों को भी पता चले कि जो काम कर रहे हैं वो कैसे आगे जा रहे हैं। ओके जी, सेमी सुपरवाइज में क्या होगा, मिक्सचर ऑफ बोथ, कि आधा डेटा आपका लेबल है आधा लेबल नहीं है, ठीक है, या 40% लेबल है 60% लेबल नहीं है, तो दोनों को मिक्स करके आप यूज करते हैं, इसको बोलते हैं सेमी सुपरवाइज लर्निंग, ठीक है। इसके भी कुछ एल्गोरिथम है but we will, uh, see them later on. फिर आती है जी रीइंफोर्समेंट लर्निंग। रीइंफोर्समेंट लर्निंग क्या होती है? रीइंफोर्समेंट लर्निंग एक ऐसी लर्निंग होती है जिसके अंदर आप मशीन को कुछ सिखाते हैं, मशीन अगर अच्छा काम करे आप उसे कहते हैं ये लो पकड़ो तुम्हारा इनाम, अगर वो काम ठीक ना करे तो उसको सज़ा दी जाती है, यानी कि उसके नंबर काट लिए जाएं। मिसाल के तौर पे आपको भी पता है कि आपको सारा साल स्टूड-, स्टूडेंट्स को स्कूल में पढ़ाया जाता है, लेकिन जब पढ़ने के बाद उनका टेस्ट लिया जाता है, वो अच्छा परफॉर्म ना करें तो उनके नंबर कम आते हैं। नंबर कम आते हैं तो उन्हें सज़ा भी मिलती है। अक्सर औकात हमारे दौर में तो हाथों पे छड़ियाँ बजा करती थी, ठीक है, या ऐसे पेंसिलें रख के टीचरें दबा दिया करती थी। सो आजकल तो ये नहीं होता, लेकिन वो तब ये एक, एक मुद्दा होता था कि जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है उसको सज़ा नहीं मिल रही, उसे जज़ा मिल रही है। जज़ा मीन्स इनाम मिल रहा है, उसे मेडल मिलता था या कप मिलता था, ठीक है, जिन्हों वड्डा कप कहते। सो और जो दूसरे लोग हैं जो काम नहीं करते या जो सही तरीके से परफॉर्म नहीं करते तो उन्हें मिलती थी सज़ा। और सज़ा के बाद उनकी कोशिश होती थी थोड़ी बहुत कि चलो यार पास ही हो जाओ, कुछ ना कुछ तो सही बताओ। यही काम यहाँ पे चलेगा रीइंफोर्समेंट लर्निंग में। आप अपना डेटा देते हैं, इनपुट डेटा, मशीन के मॉडल को ट्रेन करते हैं, उन्होंने कहते हैं हाँ भी बताओ आप, ठीक है, आपकी मशीन आपको बताती है, आप उसकी बेस पे सज़ा और जज़ा देते हैं। रीइंफोर्समेंट लर्निंग तुक्के का नाम भी है, हिट एंड ट्रायल लर्निंग इसे बोलते हैं।
यहाँ पे एल्गोरिथम अपनी मिस्टेक से सीखते हैं, ठीक है। रिवार्ड एंड पनिशमेंट रूल आप डिराइव करते हैं, पॉलिसीज़ बनाते हैं कि ये ये चीज़ें यूज़ करनी है और प्रिडिक्शन करते हैं आप based on the punishment and reward. For example, ये जो autonomous driving cars automatically parking lot के अंदर खुद से ड्राइव करके लग जाती हैं या ऑटोमेटिकली जो ड्राइव कर रही हैं, ये ये सज़ा और जज़ा की बेस पे सिस्टम चलता है। जो उनके एल्गोरिथम डिज़ाइन हुए हैं वो बेसिकली जब एक प्रोटोटाइप बन रहा होता है तो उन्हें पॉइंट्स दिए जाते हैं कि यहाँ से कट मारा है, फलां जगह से कट मारा है, ये सोनार का डेटा कह रहा था, ये आपको जो है वो लाइडार का डेटा बोल रहा था, ये आपको डेटा जो है Machine Learning में कंप्यूटर विजन का डेटा आपको बता रहा था। बेस्ड ऑन दोज पैरामीटर्स आपने यहाँ से टर्न लेना है या आपने ब्रेक लगानी है या अगर पाँच मीटर कोई आपसे दूर है तो आपने कितनी स्पीड लो करनी है। ये सारा काम ऑटोनॉमस ड्राइविंग में इसी पे होता है। आपकी सारी की सारी गेमिंग इस पे बनती है। गेमिंग इंडस्ट्री में रीइंफोर्समेंट लर्निंग बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। तो जिनका ये क्वेश्चन है कि रीइंफोर्समेंट लर्निंग पे आप काम करेंगे, हम बहुत ज़्यादा काम नहीं करेंगे because we are working on data. और जो रीइंफोर्समेंट लर्निंग है इसके ऊपर काम होता है गेमिंग इंडस्ट्री के अंदर, थ्री डी एनिमेशन के अंदर, या आप कोई पॉलिसी बनाते हैं, आप क्रॉलर्स बनाते हैं, वेब स्क्रैपर्स बनाते हैं, वहाँ पे लोगों को बताते हैं। सो, जैसे आप किसी एक डॉग को ट्रेन करते हैं वो भी इसी के अंदर आ सकता है, आप किसी स्टूडेंट को ट्रेन करते हैं वो भी इसमें। इसी तरीके से Machine Learning है। फुटबॉल के मैच में जो आपको रेड कार्ड येलो कार्ड दिया जाता है वो भी इसी के एक टाइप अगर आप एनोलॉजी लगा लें, so it can actually fit on those thing as well. ठीक है जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। रीइंफोर्समेंट लर्निंग के अंदर सज़ा और जज़ा का रूल होता है, इनपुट डेटा दिया जाता है, ट्रेन करते हैं आप मॉडल को, प्रिडिक्ट करते हैं, मशीन जब सीख लेती है, ये लर्निंग कर रही है मशीन, और फिर आपको आउटपुट देती है रिपोर्ट के बेस पे। ठीक है, और रीइंफोर्समेंट लर्निंग का सबसे बेहतरीन तरीका ये होता है कि जब एक मशीन अच्छे से सीख जाती है और सिर्फ रिवॉर्ड्स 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 आ रहे होते हैं, then you can actually implement that model into real life. ठीक है, तो ये थी जनाब रीइंफोर्समेंट लर्निंग। इसकी कुछ टाइप्स आपके सामने मौजूद हैं जिसमें हम पॉलिसी ऑप्टिमाइजेशन है, क्यू लर्निंग है, learning with the model, given the model, model based enforcement learning है। There are many other types reinforcement learning के अंदर जो हम इंशाल्लाह देखने वाले हैं। सो एज अ होल चार किस्म की Machine Learning की टाइप्स हैं, supervised, unsupervised, semi supervised and reinforcement. ठीक है, ये चार की चार टाइप्स के नाम आपको याद होने चाहिए। मैं यहाँ पे आपको कहूँगा कि आप प्लीज़ यहाँ पे स्क्रीनशॉट इसका ले लें ताकि आपको ये याद रहे। और अगर आपको Machine Learning की ये चार टाइप्स की समझ आ गई है, then everything is going to be smooth and buttery for you. ठीक है जी, यहाँ तक होपफुली आपको Machine Learning की समझ आ गई होगी। अब Machine Learning के लिए फ्यूचर में हमने जो जो चीज़ें यूज़ करनी है, जो जो लाइब्रेरी यूज़ करनी है, python में किस तरीके से हमने आगे जाना है, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।